नमस्कार साथियों, पिछली बार हमने मापन और मूल्यांकन के बहुत से प्रश्न किए थे, उनसे संबंधित बहुत से सिद्धांत समझने का प्रयास किए थे। सारा मापन मूल्यांकन तो नहीं आ पाया था, पर मोटे मोटे तौर पे जो आपके क्वेश्चंस आए हैं एग्जाम में हिंदी में, उनसे संबंधित जितने भी मोटे मोटे सिद्धांत हैं उनको थोड़ा सा अच्छी तरीके से समझने का प्रयास किया था। आज उसी के आगे का एक टॉपिक है, हिंदी शिक्षण का ही आपका है, जो लगभग वही बात है हर एग्जाम में आता है, क्योंकि ये लगभग इससे जुड़ा हुआ है, मापन, मूल्यांकन और उपचारात्मक शिक्षण, उसी का आगे का एक भाग है। तो ये भी बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है और बहुत छोटा टॉपिक है। बहुत साधारण प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, बट कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसमें आठ से दस क्वेश्चन जो आपको पूछे गए हैं, बहुत सिंपल कंसेप्ट के ऊपर ये क्वेश्चन है। और दो चीज़ें आपको बहुत अच्छी तरीके से यदि पता चल गई, दो बातों को यदि आपने बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया, तो ये टॉपिक आपका हमेशा हमेशा के लिए तैयार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, रटने की तो बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी प्रकार का कोई तथ्य इसमें है नहीं, ज़्यादातर इसमें कंसेप्ट्स हैं। तो एक एक करके हम क्वेश्चंस देखते हैं। बहुत साधारण से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और साधारण से ही उनके कंसेप्ट है। पहला क्वेश्चन है, निदान की परीक्षण विधि के प्रकार बताइए। Reet 2015 में यह प्रश्न पूछा गया था कि निदान की परीक्षण विधि के कितने प्रकार होते हैं। ऑप्शन सात, दो, चार और आठ। तो अब आपका आंसर क्या है? इससे पहले हम पिछली कक्षाओं में कुछ चीज़ें हमने की थी, उनके बारे में चलते हैं। पिछली कक्षा में हमने दोस्तों ये देखा था कि जो आपका मूल्यांकन है, सतत और समग्र मूल्यांकन हम जब पढ़ रहे थे, तो एक जब बच्चा स्कूल में आता है, स्कूल में आने से लेके संपूर्ण उसकी जो शिक्षा प्रक्रिया है उस दौरान उसका कंप्लीट इवेल्युएशन होता है, पूरी निरंतर रूप से उसका मूल्यांकन होता रहता है, सतत रूप से और समग्र मूल्यांकन उसका होता है। तो जो सतत मूल्यांकन में हमने मूल्यांकन के चार प्रकार देखे थे, एक बार मैं वापस लिख रहा हूँ यहाँ पे। पहला देखा था हमने नियोजन या स्थापन मूल्यांकन, दोनों में से कोई भी शब्द पूछ सकते हैं। नियोजन यानी नियोजित करना शुरुआत में, स्थापन यानी कि स्थापित करना, यानी कि बच्चा जब शुरुआत में आ रहा है, आते ही वो उस क्लास के लायक है या नहीं है, इस बात का पता लगाने के लिए जो मूल्यांकन हो रहा है, प्लेसमेंट इवोल्यूशन।
उसे बोलते हैं नियोजन या स्थापन मूल्यांकन। आ गया, बच्चा पढ़ने लायक है, वो छठवीं क्लास में आने लायक है। उसके बाद में छठवीं क्लास में जब उसको पढ़ाया जा रहा है तो पढ़ने के दौरान उसके जो दिक्कतें आ रही है, पढ़ने के दौरान वो जो है ठीक ठाक कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, कंसेप्ट उसके ठीक से तैयार हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, उसके लिए निर्माणात्मक मूल्यांकन या रचनात्मक मूल्यांकन, इंग्लिश में एक ही शब्द है फॉर्मेटिव। ठीक है। अगली स्टेज हमने देखी थी कि उसका कोई पाठ पूरा हो गया या उसका सत्र पूरा हो गया, सत्र पूरा होने के बाद में, पाठ पूरा होने के बाद में उसने क्या पाया है, कितना उसने सीखा है, उसका जो मूल्यांकन था उसे हमने बोला था सारांशात्मक मूल्यांकन या संकलनात्मक मूल्यांकन, या इसे योगात्मक मूल्यांकन भी बोल सकते हैं, जो समय समय पे लिया जाता है आपके। जैसे पहले हम पढ़ते थे तो टेस्ट लेते थे, उसके बाद में आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा होती है, वार्षिक परीक्षा होती है, सत्र पूरा होने के बाद में होती है। तो इस प्रकार के मूल्यांकन को बोला था योगात्मक मूल्यांकन। ठीक है, यहाँ तक तीन मूल्यांकन आपके हो गए थे। यहाँ तक आने के बाद में अब ये देखना है कि बच्चा जो है उसके यदि मार्क्स कम आ रहे हैं, यहाँ से हम ये अब यहाँ तक तो सभी विद्यार्थियों का मूल्यांकन हो रहा है, हर एक प्रकार के विद्यार्थी का मूल्यांकन हो रहा है, लेकिन यहाँ से जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो विद्यार्थियों की थोड़ी सी छंटनी होगी। जो विद्यार्थी इस योगात्मक मूल्यांकन तक उसका मूल्यांकन किया गया और पाया गया कि वो कमज़ोर हैं, अच्छे से नहीं सीख पा रहे हैं, मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं, ऐसे विद्यार्थियों के लिए सबसे पहले एक अलग से निदानात्मक परीक्षण किया जाता है, निदानात्मक मूल्यांकन किया जाता है। यानी कि वो पढ़ने में किस वजह से पीछे रह रहा है, इस बात को जांचना, वो हो गया आपका निदानात्मक मूल्यांकन। और निदानात्मक मूल्यांकन का पता लगने के बाद में उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है। तो ये दो टर्म आपस में हमेशा जुड़ी हुई है, निदानात्मक परीक्षण और उपचारात्मक शिक्षण। निदानात्मक परीक्षण किया ही इसीलिए जाता है ताकि उस उपचारात्मक शिक्षण किया जा सके। अब देखिए, निदानात्मक परीक्षण के बारे में हम देखते हैं थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा सा ध्यान दे दोगे तो जीवन में कभी उपचारात्मक शिक्षण का कोई भी प्रश्न आप गलत नहीं करोगे। निदानात्मक के आगे हमेशा शब्द आएगा परीक्षण। निदानात्मक शिक्षण नहीं होता है, कुछ लिख देते हैं, जैसे हो सकता है कि अपनी क्लास में भी पिछली क्लास में जो उपलब्धि परीक्षण के उपयोग थे उसमें हमने निदानात्मक शिक्षण नाम लिख दिया था, ठीक है, किसी शिक्षा शास्त्री ने लिखा था, लिख देते हैं, लेकिन एक्चुअल में नहीं होता है।
निदानात्मक हमेशा परीक्षण होगा, उपचारात्मक हमेशा शिक्षण होगा। एक तो इस बात का ध्यान रखें, क्यों होगा। निदान शब्द का आप क्या अर्थ समझते हैं? पहले मैं एक छोटा सा प्रश्न आपसे यहाँ पूछूंगा, आप जवाब देने की कोशिश करना खुद से। जैसे प्रश्न आपका यह है कि उपचारात्मक शिक्षण है, उपचारात्मक शिक्षण क्या है? निम्न में से उपचारात्मक शिक्षण क्या है? ऑप्शन आपके सामने ए है छात्रों की कठिनाइयों का निदान करना, पहला ऑप्शन छात्रों की कठिनाइयों का निदान। ऑप्शन बी शिक्षकों की कठिनाइयों का निदान। ऑप्शन सी छात्रों व शिक्षकों की कठिनाइयों का निदान, और ऑप्शन डी कोई नहीं। ये आपके सामने एक छोटा सा प्रश्न है। उपचारात्मक शिक्षण क्या है? निम्न में से छात्रों की कठिनाइयों का निदान करना, अध्यापकों की कठिनाइयों का निदान करना, छात्र व अध्यापक दोनों की कठिनाइयों का निदान करना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। आप सोचें एक बार इसका आंसर क्या हो सकता है, उसके बाद में देखते हैं। तो देखो, इसमें हम मोटे रूप से गलती कर जाते हैं कि कुछ स्टूडेंट जो हैं वो लगाएंगे कि सर ठीक है, सिंपल सी बात है, छात्रों की कठिनाइयों का निदान करते हैं, यही आंसर होगा। कुछ करते हैं कि नहीं, छात्रों के साथ साथ शिक्षकों की कठिनाइयों का भी निदान करते हैं, ये आंसर होगा। लेकिन हकीकत यह है कि ये तीनों चीज़ें गलत है, इसका आंसर आपका रहेगा कोई नहीं। कैसे कैसे ये हो गया? अब देखिए, इसको समझिए। इस चीज़ को यदि आपने समझ लिया, इसका मतलब उपचारात्मक शिक्षण आपका पूरा हो गया। यहीं पे निदान का तात्पर्य क्या है? यहाँ ये जो शब्द निदान है ये गलत है। आप जब गूगल करेंगे, हिंदी में लिखना, जब गूगल पे जाओगे इसकी इंग्लिश टर्म निकालने की कोशिश करना। हिंदी में आप गूगल पे टाइप करो निदान, इंग्लिश टर्म आएगी डायग्नोसिस, इसका इंग्लिश वर्जन है डायग्नोसिस। कोई भी व्यक्ति बीमार होता है, उसके बाद में वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर जाते ही सबसे पहले उसको पता ही नहीं है कि उसको बीमारी क्या है। वो जाके इतना कहता है कि सर बुखार है और थोड़ा सा सर दर्द ज़्यादा हो रहा है, उल्टी आ रही है, कुछ लक्षण वो बता रहा है। लेकिन एक्चुअल में डॉक्टर को पता नहीं चल पा रहा है कि डेंगू है या मलेरिया है या फिर कोई स्वाइन फ्लू है या कौन सा बुखार है। ऐसे में डॉक्टर उसके लिए जांच लिखता है कि पहले इसका डायग्नोसिस करवा के लाओ, उसे बोलते हैं निदान। निदान का अंग्रेजी शब्द क्या है? डायग्नोसिस, ये याद रखो। यानी कि निदान का वास्तविक अर्थ जो है वो है कारणों का पता लगाना, शाब्दिक अर्थ है कारणों का पता लगाना।
ये टर्म आप याद रख लोगे, अपने आप पूरा का पूरा चैप्टर आपका पूरा हो गया। ठीक है, अब यदि कोई बालक जो है, अब मान लो डॉक्टर साहब ने वो लिखा, वो जाके डायग्नोसिस करवा के लेके आ गए, जांच लेके आ गए, जांच को डॉक्टर साहब देखेंगे, डॉक्टर साहब देखने के बाद हाँ ठीक है इसको डेंगू है, इसका मतलब डेंगू के लिए अब मुझे क्या इलाज करना है, उसके हिसाब से वो उसका उपचार करते हैं। ऐसे ही इसमें है, निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से हमें ये पता चल जाता है कि बच्चे को दिक्कत क्या है, उसको बोलने में दिक्कत आ रही है, उच्चारण करने में दिक्कत आ रही है, वो कहाँ समस्या उसके आ रही है, ये बात हमें निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से पता चलता है। सिर्फ इतना हमें उसकी कठिनाइयों का ज्ञान होता है, उसकी कठिनाइयों का निदान निदानात्मक परीक्षण में होता है। इस बात का ध्यान रखना, निदान का मतलब कारणों का पता लगना, और जब हमें उसकी कठिनाइयों का पता लग जाएगा उसके बाद में हम उस कठिनाइयों को दूर करने के लिए शिक्षण कार्य करेंगे। उस शिक्षण कार्य को कहा जाता है उपचारात्मक शिक्षण। बस इतनी सी बात को आपको ध्यान रखना है। इस बात को यदि आपने ध्यान रख लिया तो अब इसके कंसेप्ट एक एक करके अपने आप खुल जाएंगे। ठीक है, यहाँ अब अपने आप आप देखो उपचारात्मक शिक्षण क्या है, उपचारात्मक शिक्षण की बात कर रहा है और ये कह रहा है कि छात्रों की कठिनाइयों का निदान, यानी कि छात्रों की कठिनाइयों के कारणों का पता लगाना, ये तो नहीं है। उपचारात्मक शिक्षण का मतलब होता है कि जो कारण पता लग गए हैं अब उसके लिए हम शिक्षण करना ताकि उन कारणों को दूर कर सकें। यानी यहाँ यदि ये आता कि छात्रों की कठिनाइयों को दूर करना, दूर करना होता तो आपका आंसर ये ठीक हो जाता। तो ये टर्म आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है, यही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब देखिए निदानात्मक परीक्षण में जो प्रश्न पूछा गया वहां हम चलते हैं। प्रश्न इसका पूछा गया कि निदान की परीक्षण विधि के प्रकार होते हैं सात, दो, चार और आठ। ये जो प्रश्न है ये थोड़ा सा विवादास्पद प्रश्न है। कैसे? जब यहाँ पे आपके शिक्षा शास्त्री का नाम नहीं दिया जाता है, किसी विचारक का नाम नहीं दिया जाता है, तो जनरलाइज क्वेश्चन है, कोई दो बताता है, कोई चार बताता है। ऐसा प्रश्न पहले भी पूछा गया है। प्रयोजना विधि के बारे में आ, साइंस टीचिंग मेथड में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रयोजना विधि की प्रक्रिया के जो चरण हैं वो कितने होते हैं। आंसर उसका चार माना था, लेकिन बहुत सी ऑथेंटिक बुक्स जो हैं, बहुत से जो शिक्षा शास्त्री है उसका छः चरण बताते हैं। हमने भी उपलब्धि परीक्षण के चरण पढ़े थे। उपलब्धि परीक्षण के निर्माण के जो चरण हैं वो पाँच भी हो सकते हैं, छः भी हो सकते हैं। तो ये किसी शिक्षा शास्त्री का नाम दे के पूछे तब तो बात ठीक है, नाम नहीं दे तो थोड़ा सा विवादास्पद यहाँ पे हो सकता है। यहाँ जो इन्होंने आंसर माना था वो था दो। अब ये दो चरण कौन कौन से हैं इनको अपन देखते हैं, या दो विधि इनकी निदान के परीक्षण की कौन कौन सी है। निदान के परीक्षण के प्रकार, सबसे पहले इसको दो भागों में ऐसे भी बांटा जा सकता है, एक व्यक्ति केंद्रित, दूसरा समूह केंद्रित। व्यक्ति केंद्रित का मतलब क्या है? जैसे कोई क्लास में एक छात्र जो है किसी चीज़ को अच्छे से नहीं समझ पा रहा है, बाकी क्लास ठीक है, समझ रही है, एक बच्चे को कठिनाई आ रही है अधिगम में, ऐसे में हम क्या करेंगे, उस बच्चा जो है उस चीज़ को कैसे नहीं सीख पा रहा, केवल उस बच्चे के ऊपर उस परीक्षण को करने का प्रयास करेंगे, केवल उस व्यक्ति के ऊपर, केवल एक बच्चे के ऊपर हम फोकस करेंगे। इस प्रकार के परीक्षण को बोलते हैं व्यक्ति केंद्रित। एक कोई ऐसा टॉपिक है जिसको पूरी क्लास नहीं समझ पा रही है, पूरी क्लास के अधिगम में दिक्कत आ रही है, अधिगम में कठिनाई आ रही है, तो यहाँ का जो नैदानिक परीक्षण जो हम करेंगे पूरी कक्षा पे या पूरी समूह पे करेंगे, तो ऐसे को कहेंगे समूह केंद्रित नैदानिक परीक्षण। इस आधार पे नैदानिक परीक्षण को दो भागों में बांट सकते हैं। दूसरा आधार है कि किस प्रकार की विधि आप यूज में ले रहे हैं, ये पहले पढ़ चुके हैं हम। दो प्रकार की होती है, एक तो अध्यापक निर्मित परीक्षण और दूसरा मानकीकृत या प्रमाणीकृत परीक्षण। ऐसा परीक्षण जिसमें वैज्ञानिक सिद्धांतों का उपयोग होता है, यानी कि जिसमें नियम बिल्कुल तय हैं, उसी के आधार पर परीक्षण हो रहा है, वो तो है मानकीकृत। और ऐसा जो अध्यापक बना रहा है वो अध्यापक निर्मित। जनरली अध्यापक निर्मित परीक्षण जो है वो विश्वसनीय कम होते हैं, मानकीकृत विश्वसनीय ज़्यादा होते हैं। तो नैदानिक परीक्षण को भी दो प्रकार से किया जा सकता है, अध्यापक निर्मित और मानकीकृत। ठीक है, अगला देखो ऐसा है कि हिंदी भाषा के लिए, हिंदी भाषा के लिए जो शिक्षा शास्त्री है वो ये मानते हैं कि हिंदी भाषा में मुख्यतः वाचन, पठन, लेखन जैसी दिक्कतें आती हैं। उसके लिए दो प्रकार से यदि हम नैदानिक परीक्षण करें तो वो सारी समस्याएं, वो जो कठिनाई है उसका ज्ञान कर सकते हैं, और वो है मौखिक परीक्षण और लिखित परीक्षण। ये नैदानिक परीक्षण के दो प्रकार हुए। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है उपचारात्मक शिक्षण है। Reet 2017 में ये प्रश्न पूछा गया है। इसके ऑप्शंस देखना, आप ऑप्शन से इसको ठीक कर दोगे। पहला ऑप्शन है सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना। देखो हमने पढ़ा था अभी निदानात्मक परीक्षण। निदानात्मक परीक्षण का मतलब क्या है? कठिनाइयों के बारे में पता लगाना या कठिनाइयों का ज्ञात करना या कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना, एक ही बात है सारी। काटना है आपको सिर्फ, उपचारात्मक शिक्षण अपने आप आ जाएगा। सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना यानी सीखने संबंधी कठिनाइयां ज्ञात करना, क्या हो गया? निदानात्मक परीक्षण। अध्यापन संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हुए शिक्षण करना, शिक्षण करना ध्यान रखना। बालकों की वर्तनी संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, कठिनाइयों का पता लगाना, पता लगाना का मतलब क्या है? निदानात्मक परीक्षण। और शिक्षक की विषय संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, कठिनाइयों का पता लगाना का मतलब क्या है? समझ रहे हैं? और यहाँ पे शिक्षण जो है केवल एक ही जगह किया जा रहा है। हमेशा ध्यान रखना, निदानात्मक हमेशा परीक्षण होगा, उपचारात्मक हमेशा शिक्षण होगा। और जब कठिनाइयों का पता लगाना जहां भी आ रहा है, इसका मतलब क्या है? निदानात्मक परीक्षण। तो इसका आंसर आपका सीधा हो जाएगा उपचारात्मक शिक्षण, आंसर बी। अब उपचारात्मक शिक्षण है क्या, इसको जानने का प्रयास करते हैं।
उपचारात्मक शिक्षण एक्चुअल में क्या है, अभी हमने देखा था सबसे पहले जो कमज़ोर विद्यार्थी हैं उन कमज़ोर विद्यार्थियों का, उनकी कमज़ोरी का कारण क्या है, वो कहाँ पे अधिगम में, कहाँ पे सीखने की प्रक्रिया में कठिनाई महसूस कर रहे हैं, उस बात का हमने पता लगाया था। और पता लगाने की बात को कहते हैं निदानात्मक परीक्षण। पता लगने के बाद में हम हम उन जो कठिनाइयां हैं, जो भी उसके अंदर जो दोष है उसको दूर करना है। दूर करने के लिए जो शिक्षण दिया जा रहा है उस शिक्षण को बोलेंगे उपचारात्मक शिक्षण। सिंपल सी परिभाषा है, कमजोर शिक्षार्थियों के लिए शिक्षण अधिगम के दोषपूर्ण प्रभावों को दूर करना। ठीक। एक प्रश्न कभी कभार यह पूछा जाता है कि उपचारात्मक शिक्षण का आधार क्या है, तो आधार इसका क्या होगा, निदानात्मक परीक्षण होगा। जो दोष, जो कारण हमने ज्ञात किए हैं इसका आधार दोषों का निदान है, यानी कि जो दोषों का कारण हमने ज्ञात किया है उसी के आधार पर तो हम शिक्षण करेंगे। तो उपचारात्मक शिक्षण का आधार क्या हो गया, निदानात्मक परीक्षण। उपचारात्मक शिक्षण में क्या किया जाता है, जैसे डेंगू के बारे में पता चल गया कि अब इसको डेंगू है, तो अब उस डेंगू का जो है वो चिकित्सक इलाज करेगा, उसका आगे जो है उपचार करेगा। हमें कारणों का पता लग गया तो अब हम इसका चिकित्सात्मक अध्यापन करेंगे। तो ये भी पूछा जाता है, चिकित्सात्मक अध्यापन उपचारात्मक शिक्षण का दूसरा नाम है, इसे हम कह सकते हैं चिकित्सात्मक अध्यापन। जहां भी अध्यापन आएगा, जहां भी शिक्षण आएगा, इसका मतलब उपचारात्मक शिक्षण। ठीक है, आगे देखो ये एक टर्म है, जनरली उपचारात्मक शिक्षण जो है वो सभी विषयों का किया जाता है। उपचारात्मक शिक्षण का क्षेत्र बड़ा व्यापक है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखनी है, दो महोदय थे, सिम्पसन साहब और योकम साहब। सिम्पसन साहब और योकम साहब का मानना था कि उपचारात्मक शिक्षण के कुछ आधारभूत विषय होते हैं और इन्होंने ये पांच आधारभूत विषय बताए। बोले मोटे मोटे तौर पर उपचारात्मक शिक्षण इन्हीं विषयों का किया जाना चाहिए। ये सिम्पसन और योकम साहब ने बताया है। ऐसा नहीं होता है, उपचारात्मक शिक्षण में सारे विषय सम्मिलित होते हैं, उसका क्षेत्र बड़ा व्यापक होता है, लेकिन सिम्पसन और योकम साहब ने इसके पांच आधारभूत विषय बताए। और ये विषय कौन-कौन से हैं? वाचन, लेखन, उच्चारण, भाषा और अंक गणित। यहाँ से कभी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए इस चीज़ को आप ध्यान रखना। पांच हैं, जिसमें से चार तो आपके सीधे हिंदी शिक्षण से संबंधित है, वाचन, लेखन और उच्चारण तथा भाषा, और एक आपका गणित शिक्षण अंक गणित। लेकिन हम इसको इतने संकुचित रूप में नहीं मान सकते। उपचारात्मक शिक्षण के विषय जो उस क्षेत्र जो है वो बड़ा व्यापक होता है। अब इसकी प्रक्रिया क्या है, इसके अंदर क्या-क्या क्रियाएं की जाती है, ध्यान से देखना। उपचारात्मक शिक्षण करना कैसे है, इस बात को समझने का प्रयास करना।
कठिनाई का हमें पता लग गया कि भाई ये दिक्कत है। अब कोई भी व्यक्ति में जो दिक्कत आती है, जो समस्या आती है, उसको हम मोटे मोटे तौर पे देखें तो दो प्रकार से सुलझा सकते हैं। जैसे मान लो आपने, और दिक्कत जो है वो है किस वजह से, वो वजह यदि आपको पता है तो उसके आधार पे हम आराम से उसको सुधार सकते हैं। एक होता है अनलर्न करना और एक होता है लर्न करके। यानी कोई ऐसी चीज़ आपने सीख रखी है जो गलत है, जिसका सिद्धांत ही गलत है, तो पहला काम क्या करना है कि जो गलत सीखी हुई चीज़ है उसको भुलाना है। और दूसरा काम ऐसा है कि कोई चीज़ यदि आपने सीखी नहीं रखी है तो उसको सीखने का प्रयास करना है। यानी कि कोई चीज़ हम गलत सीख रहे हैं, मान लो गलत सीखी हुई चीज़ लगातार हम गलत सीख रहे हैं, किसी ने हमें टोका नहीं, हमारा वो सिद्धांत बन गया, हमने सीख लिया, हमने मान लिया कि ये बात ठीक है, और फिर हम लगातार अपने जीवन का, अपने आचरण का उसको हिस्सा बना लेते हैं, उसी के आधार पर चलते हैं, जबकि वो है गलत, सिद्धांत गलत है, वो हमारे आगे अधिगम में कठिनाई पैदा कर रहा है। तो अब उसका उपचार करते समय पहले ये करना है कि जो गलत सीखा गया है उस चीज़ को भुलाना है। मारवाड़ में जैसे से को है बोल देते हैं, जैसे बोलते हैं हुनीला काई करे रे, हुनीला अटीना, तो ये जो वो से को है बोल रहे हैं, सड़क को हड़क बोल रहे हैं, ये उनके उच्चारण में दिक्कत इस वजह से है कि वो बचपन से अपने मम्मी पापा सबसे यही चीज़ें सीख रहे हैं। लगातार गांव में जो मारवाड़ी बोल रहे हैं उससे यही चीज़ें आ रही है, तो जब वो शहर में जा रहे हैं, जब वो उच्चारण कर रहे हैं, हिंदी बोल रहे हैं, तब भी यही बात बोल रहे हैं। ये उच्चारण में उनके दिक्कत आ गई, ये कठिनाई आ गई, इसको दूर करने के लिए अब क्या करना है, सबसे पहले कि वो जो चीज़ वो गलत सीख रही है उसको ठीक करवाना है, पहली प्रक्रिया। दूसरी, कोई चीज़ वो सीख ही नहीं रहे हैं, दूसरी क्रिया में ऐसी चीज़ जो वो सीख ही नहीं पा रहे हैं उसको लगातार अभ्यास करके उसको सिखाने का प्रयास करना। यदि ये दो काम हमने कर लिए तो उसका धीरे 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 वो उस कमज़ोर अभ्यर्थी जो है वो धीरे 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 लाइन में आते हुए ठीक से काम करने लग जाएगा और वो उसका उपचारात्मक शिक्षण हो गया। ठीक, इसका उद्देश्य क्या है उपचारात्मक शिक्षण का? उपचारात्मक शिक्षण का देखो ये मोटे मोटे उद्देश्य हैं, वही चीज़ें हैं जो हमने की है, ज़्यादा कुछ नहीं है, सिद्धांत लगभग इसका पूरा हो गया है। पहला है अधिगम कठिनाइयों को दूर करना, सीखने के दौरान जो भी कठिनाइयां आ रही है उसको दूर करना। ज्ञात करना निदानात्मक परीक्षण का है, दूर करना उपचारात्मक शिक्षण का है। दूसरा है पिछड़े बालकों को हीन भावना से बचाना। पिछड़े बालक जो है वो ग्रसित हो जाते हैं कि मैं पिछड़ा हुआ हूँ, मेरे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, ये देखो ये बड़ा होशियार है, तो उसको हीन भावना से बचाने के लिए उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है। ठीक है, अपराधी प्रवृत्ति के बालकों को उचित मार्गदर्शन देना, उनको धीरे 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 जो भी दिक्कतें हैं उनमें सुधार करते हुए उनको सही दिशा देना उपचारात्मक शिक्षण। गंभीर संवेगों से पीड़ित बालकों की अक्षमताओं को दूर करना, ठीक है, पढ़ने के लिए प्रेरित करना, कोई बच्चा नहीं पढ़ रहा है उसको पढ़ने के लिए प्रेरित करना, प्रेरणा।
विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना और व्यक्तिगत विभिन्नताओं के आधार पर पढ़ाना। व्यक्तिगत विभिन्नताओं के आधार पर मतलब कुछ बच्चे जो कमज़ोर हैं उनके लिए विशेष रूप से उपचारात्मक शिक्षण होता है, तो कमज़ोर बच्चों को उस अलग हिसाब से पढ़ाना, ये भी उपचारात्मक शिक्षण का मुख्य उद्देश्य। ये मोटे मोटे उद्देश्य हैं जो आपको जनरली अंदाज आपको वैसे भी है। प्रश्न आपके इसके कुछ सिद्धांत हैं उपचारात्मक शिक्षण के, सिद्धांत भी हम देख लेते हैं। उपचारात्मक शिक्षण वास्तविक शैक्षणिक स्तर पर किया जाना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि कोई बच्चा छठवीं क्लास में किसी चीज़ को सीखने में समर्थ नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है, उच्चारण मान लो उसका ठीक नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको पहली कक्षा में बिठा के वहाँ से पहली कक्षा के हिसाब से उसको पढ़ाया जाए। उसका उपचारात्मक शिक्षण छठवीं कक्षा के हिसाब से ही होना चाहिए। वास्तविक शैक्षिक स्तर जो उसका है उसी के आधार पर उसका उपचारात्मक शिक्षण होना चाहिए। ठीक। दूसरा सिद्धांत है छात्र को प्रगति के बारे में बताना चाहिए, वो क्या प्रोग्रेस कर रहा है, उसने ये चीज़ ठीक से सीख ली, इतना उसके अंदर प्रोग्रेस हो गया, यदि हम उसको बताते रहेंगे तो वो प्रोत्साहित होगा और वो और ठीक से सीखने का प्रयास करेगा। अगला सिद्धांत अभ्यास करवाना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है। जितना आप अभ्यास करवाओगे उतना वो उन चीज़ों को अच्छे से सीख पाएगा। अभ्यास का एक सिद्धांत भी है इसमें, अभ्यास ये पूछा भी जा सकता है, पुनः परीक्षण, पुनः परीक्षण, अभ्यास। देखो क्या है ये सिद्धांत। सबसे पहले हमने नैदानिक या निदानात्मक मूल्यांकन किया, पता चला कि से को है बोल रहा है। अब हमने अभ्यास करवाया लगातार, उसको अभ्यास करवा के हमने उसका से जो है उसको से ही बोलना सिखा दिया। अब वो सुनील को सुनील बोलने लग गया। और इस बात का पता फिर से हम उसका निदानात्मक मूल्यांकन करेंगे, फिर से उसका परीक्षण करेंगे, इस बात से पता चलेगा कि वो बोलना तो ठीक कर गया, लेकिन उससे एक बात और पता चल रही है कि वो सुनील को तो सुनील बोलना शुरू कर दिया, लेकिन उसने हनुमान को भी हनुमान बोलना शुरू कर दिया। यानी उसने यहाँ पे एक चीज़ सीख ली कि है का मतलब इसे है, इसका मतलब दिक्कत फिर से है। फिर से हमें पता चला कि कठिनाई आ गई, तो पुनः उसका अभ्यास करवाएंगे। अभ्यास करवाने के बाद में फिर देखेंगे कि उसने ठीक किया कि नहीं किया, परीक्षण करेंगे। तो उपचारात्मक शिक्षण और निदानात्मक मूल्यांकन निरंतर अभ्यासरत और एक साथ चलने वाली प्रक्रिया है, लगातार एक चक्र के रूप में लगातार चलती रहती है। तो ये इसका सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है, सबसे महत्वपूर्ण गुण है कि अभ्यास निरंतर करवाना चाहिए और अभ्यास परीक्षण, अभ्यास परीक्षण की एक श्रृंखला इसमें चलती है। ठीक है, अभ्यास कार्य के लिए निरंतर सराहाया जाना चाहिए। यदि इसने चीज़ें ठीक, वही बात है ऊपर प्रगति के बारे में बताना चाहिए और वो प्रोत्साहित होगा, और उसको यदि आप सराहोगे, उसको थोड़ा सा प्रोत्साहित करोगे तो वो और अच्छा सीखने का प्रयास करेगा। और अंतिम है, दिए गए कार्यों व अभ्यासों में विभिन्नता लानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक ही एक प्रकार से आप उसको लगातार पढ़ाए जा रहे हैं, एक ही एक प्रकार से उपचार कर रहे हैं, उससे वो बोर हो जाएगा। विभिन्नता लाना यहाँ पे आवश्यक है। ये उपचारात्मक शिक्षण के प्रमुख सिद्धांत हो गए। तो ये एक छोटा सा उपचारात्मक सिद्धांत, उपचारात्मक शिक्षण इन्हीं तथ्यों के, इन्हीं कंसेप्ट के आधार पे आपके कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। एक एक करके हम उन प्रश्नों को देख लेते हैं। चिकित्सात्मक अध्यापन को कहा जाता है, निदान नहीं कहा जाता। अध्यापन की बात आ रही है, शिक्षण की बात आ रही है, उपचार बिल्कुल कहा जाता है, निदान में उपचार बिल्कुल नहीं कहा जाता। उपलब्धि बिल्कुल, देखो ये बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया था Reet 2017 में। बहुत से बालक जो हैं यहाँ पे निदान में उपचार कर सकते हैं, ये ठीक है, चिकित्सा का मतलब निदान में उपचार होता है, लेकिन यहाँ पूछ रहा है चिकित्सात्मक अध्यापन, और अध्यापन का मतलब सिर्फ इतना है कि उपचार। ठीक। अगला प्रश्न पूछा गया था उपचारात्मक शिक्षण द्वारा, चार ऑप्शन है, अध्यापकों की कमियों का उपचार करते हैं, ठीक बात नहीं है, अध्यापकों की कमियों का उपचार नहीं करते हैं, छात्रों की कमियों का उपचार करते हैं। छात्रों के घायल होने का नहीं, घायल होने का उपचार उपचारात्मक शिक्षण में नहीं करते हैं। छात्रों की कमजोरियों का निदान कर उसे दूर करने हेतु शिक्षण करते हैं, ये बात ठीक है। कमियों का पता लगा के निदान करके उसे दूर करने हेतु शिक्षण करते हैं, ये आपका आंसर हो जाएगा। और कुछ कह नहीं सकते, कैसे नहीं कह सकते, आगे आंसर हमारा सी। अगला प्रश्न है उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य क्या है? छात्रों की त्रुटियों का पता लगाना नहीं है, बिल्कुल नहीं है। पता लगाने का मतलब क्या है? निदानात्मक परीक्षण, अच्छी तरीके से देखना। छात्रों के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों के प्रति रुचि उत्पन्न करना, ये बात ठीक नहीं है। विषयों के प्रति रुचि उत्पन्न करना तो बात ठीक है, वो उद्देश्य तो है, लेकिन ये छात्रों के प्रति वाला बात ठीक नहीं है। छात्रों का पिछड़ापन दूर करना, यहां बात ठीक लग रही है कि जो जहां पे वो पिछड़े हुए हैं उस चीज को दूर करना, ये इसका उद्देश्य हो सकता है और यही उसका उद्देश्य है एक्चुअल में। लेकिन चौथा ऑप्शन और देख लेते हैं, छात्रों की प्रगति का ज्ञान प्राप्त करना, कितनी वो प्रोग्रेस कर रहा है इस बात का ज्ञान प्राप्त करना मूल्यांकन का उद्देश्य है, इसका नहीं है, उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। आंसर आपका क्या हो जाएगा? छात्रों का पिछड़ापन दूर करना। एक ही कंसेप्ट से सारे आंसर्स हो रहे हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है, यदि कोई विद्यार्थी अशुद्ध लिखता है तो आप क्या उपचार करेंगे? अशुद्ध लिख रहा है, हमने देखा था सिम्पसन और योकेम साहब ने बोला था वो पांच महत्वपूर्ण भाग हैं, लेखन, उच्चारण, वो सारी चीजें, उसमें यदि कोई कठिनाइयां हैं तो उनका उपचार करना है, उपचारात्मक शिक्षण ही करना। निदानात्मक परीक्षण उपचार तो है ही नहीं, उपचारात्मक शिक्षण ही इसका आंसर होगा। माँ बाप से शिकायत करने का तो सवाल ही पैदा नहीं उठता।
उसे दंड देंगे, अशुद्ध लिखने पर क्यों दंड देंगे, उसका उपचारात्मक शिक्षण करेंगे, सिंपल। उपचारात्मक शिक्षण में नहीं होना चाहिए उत्साहवर्धन, बिल्कुल होना चाहिए। हमने सिद्धांत पढ़े थे उपचारात्मक शिक्षण के, बच्चे को प्रोत्साहित करना है, उसको सराहना है। अभ्यास, अभ्यास बिल्कुल बार बार अभ्यास, परीक्षण, अभ्यास की एक श्रृंखला चलेगी। उपहास करना, उसकी हंसी उड़ाना, ये बिल्कुल गलत बात है। हंसी जो है वो नहीं उड़ा सकते, इसका मतलब उपचारात्मक शिक्षण में नहीं होना चाहिए, उपहास नहीं होना चाहिए। और सहानुभूति तो हर हाल में बच्चे के प्रति रखनी चाहिए। सीधा सा प्रश्न आरटेट 2012 में पूछा था। और अगला प्रश्न आपका है, एक बालक जरूरत से ज्यादा अपने आप को असमर्थ समझ रहा है, वो हीन भावना से ग्रसित है, असमर्थ समझ रहा है, वह हीन भावना से ग्रंथि से पीड़ित है और आत्मविश्वास खो बैठा है। एक शिक्षक के नाते आप उसका उपचार करेंगे। अब उपचार किस आधार कैसे करेंगे? दंड दे के नहीं करेंगे, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करके ठीक बात है, परिवार को सूचना देके जरूरत ही नहीं है, मित्रों के साथ घूमने की प्रेरणा देके, मित्र भी वैसे ही निकले तो क्या हुआ, इसलिए ये भी नहीं कर सकते। शिक्षक होने के नाते मेरा कर्तव्य बनेगा कि मैं सहानुभूतिपूर्ण उसके साथ व्यवहार करके उसका धीरे धीरे उपचार करूं, उपचारात्मक शिक्षण उसको प्रदान किया जाए। अगला प्रश्न है, उपचारात्मक शिक्षण के लिए आवश्यक नहीं है, क्या चीज़ आवश्यक नहीं है? शिक्षण विधि को स्थायी रखना, ये बात ठीक है, ये आवश्यक नहीं है कि शिक्षण विधि स्थायी रखे, शिक्षण विधि को बदला जा सकता है। बच्चा अच्छे से नहीं सीख रहा है, इसका मतलब शिक्षण विधि बदलनी चाहिए। तो शिक्षण विधि को आवश्यक रखना ये आवश्यक नहीं है, स्थायी रखना। दूसरा, विद्यार्थी की किसी भी गलती की अवहेलना नहीं करना, बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, ये बात तो आवश्यक है। कैसे नहीं आवश्यक? पहले निदानात्मक परीक्षण कर लेना, निदानात्मक परीक्षण जब तक नहीं करोगे तब तक उपचारात्मक शिक्षण कर ही नहीं सकते आप, इसका मतलब ये भी बहुत जरूरी है। इनमें से कोई नहीं, ये हो नहीं सकता। आपका आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षण विधि को स्थायी रखना, ये बात आवश्यक नहीं है। तो ये उपचारात्मक शिक्षण के कुछ प्रश्न हुए, साधारण से इसके क्वेश्चंस थे। एक ही कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है, उपचारात्मक और निदानात्मक। निदानात्मक के सामने हमेशा परीक्षण लगेगा, उपचारात्मक के सामने हमेशा शिक्षण लगेगा। निदान का मतलब कारणों का पता लगाना है और उपचार का मतलब जो कारण हमें पता चले हैं उनका इलाज करना है, उसको ठीक करना है, ताकि वो खुद को सही तरीके से सही जगह उस कक्षा में स्थापित कर सके और थोड़ा सा अच्छे से आगे बहुत चीज़ों को समझ सके। ठीक है, आपको अच्छी तरीके से उम्मीद है कि ये टॉपिक समझ में आएगा। धन्यवाद।